चेनल है उसको सस्क्राइब करना है आपको उसका एक कागण जो उपाय हम लोग कठा के माध्यम से बताते हैं यह उपाय आपको यूटूब के माध्यम से आपके मुबाइल पर पहुत जाएं कि जो चोटा करने का भी तो तरीका सास्त्रों में गया है कि गुरुजी कि हरताली का तीच ब्रत इतना भारी होता है कर्वा का व्रत इतना वारी होता है तीज का व्रत इतना भारी होता है कि हम हखुछ जना नइ खाते यहां तक कि मुख में जल प्थी आता है न तो उसको भी हम निगल नहीं सकते अब इतना भारी ब्रत और सास्त्र कहता है कि हर्ताली का तीज का उद्ध्यापन तो पहले होता ही नहीं एक अधशी का तो हो जाता है कि और यह तो है कि आपे निए अधशी कह तो है कि हरताली का थीज का अधेक दर्शी अधशी जब आपके फूरी हो जाय थेन मान थीन अवर्श बहुत आदिक मास आ जाए चब्वीश पूरी एक दर्शी तो लिए अधे करो तृम एक थरो तॉम आराएम तारो तुम्हारे मर कि अद्यापन ना तेरा वर्ष के पेले उत्था जब तक कन्या हो स्ट्री ँचान सेप्पूरुष यह नने पुरुष रोकल कॉन अब्र उसको ध्यापन करना है तो तेरा वर्ष तक तो आपको ब्रत करना ही पड़ेगा उसके बाद ही को गवत्यापन है कर दो कहीं कि माता है तो बड़ी होसियार सोच के बेठी थी कि अपकी साल अध्यापन कर तेरा अवर्ष अगर आपके हो गया ब्रत करते करते लुक्ति हर्तालिकाती हे जहनते हो तेल्ञ और आपके होगा बगवान की बक्ति को दारण करते रदयरा खार आपके हो गया हिसाथ बड़े प्रेम से बड़े आनंद से कि मुझे उध्यापन करना ही तो तेरा वर्ष तक जिस भाव से आप भगवान का अब्रत कर रहे हो साधना कर रहे हो समर्ण कर रहे है उसी भाव से आसमिश को करें कि गणेश चतुर्थी के एक दिन पहले आ जाती है सहज भासा में समझ लो तीज को हस्तनक चत्र तर्थिया उसमें सबसे ज्यादा जरूरी है हर्ताली का तीज का पूजन अगर आप कर रहे हो और हर्ताली का तीज का अगर आप इस्मरन कर रहे हो तो उसमें सबसे ज्यादा अगर कोई जरूरी है तो शंकर भगवान जहां विराजमान होते हैं उनके उपर उनकी पांच कन्याओं का होना जरूरी मतलब उपर फुलेरा बंदना जरूरी मतलब जानते हो एक जैसे शंकर भगवान नीचे विराजमाने और उपर जलाधारी बं पूजन करती है माताइं पूजन करती है कन्या पूजन करती है तुस पर जलाधारी की जगा फुलेरा बनता है मतलब कूल की माला उसमें लटका दी जाती है अब कितनी माला लटकाना चाहिए प्रयास करना चाहिए कम से कम पाच माला उसमें होना जरूरी है और पास से ज्याद शामरीबारी दौतली देव शंकर भगवान की पाँच बेटी इस से अधिक अगर आप लटका रहे हो तो शंकर बगवान की और भी बेटियों का वे अक्याने मंसा है अशुक सुन्दरी है यह शंकर बगवान की पुत्रिया नर्वदाजी का इसमन आ जाता है नर्वदा है तो हुए आप बस्तू समर्पित कर रहा है हर्ताली का तीज के उद्यापन में जो भी समगरी आप दे रहा है वो पांच होना चाहिए जैसे फुलेरा का वर्णन किया कि फुलेरा पांच माला से ज्यादा होगा चलेगा पांच से कम अधिक दान